दोस्तो इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं टेबल बनाना Microsoft Word में हम टेबल किस तरीके से बनाएंगे वह आज की वीडियो में सीखूंगा तो दोस्तो इस वीडियो में हम बलकि टेबल ही नहीं इसको डिजाइन भी करना होता है टेबल बनाना काफी असान है टेक्मिस को अपने requirement के हिसाब से जैसे कि आपको यह office में काम कर रहे हो आप जिस तरीके को आपको boss ने बोला है कि इस तरीके के हमें table चाहिए इस तरीके के हमें value चाहिए तो वो आपके सभी table में आ जाता है तो इसलिए table में श्रीप table ही बनाना आपको table में बहुँ सारे चीज़े होते हैं जो इस वीडियो में आप पूरा देखने के बाद आप एक export बन जा हुए table किस तरीके से बनाते हैं उसको design किस तरीके से करते हैं उसको direction किस तरीके से चेंज करते हैं सभी यह आज के वीडियो में बताने वाला हूं तो चलते हैं करते हैं इसको मैं नया आपको सबसे पहले क्या करना है what प्रभर को पर लेना जैसे कि मैं इसको कर दूंगा हमारा हमने यह पनाया था है अब इसको क्या करता है इसको क्लोज कर दिया अभी क्या करेंगे हम अपना Microsoft माइक्रोफ टूलवर्ड ओपेन कर लेने, कम्प्यूटर में जाएंगे और सर्च में कर लेंगे, माइक्रोफ टूलवर्ड जोगी भर जाने है आपके पास ओपेन कर लेना है, जैसे मैं ओफीस ओफेन कर लिया हूँ, Microsoft Office, प्रेस बावट ये लिख आप इसमें टेवल बनाना ना है तो सबसे पहरे तो आप टेवल बनाने के लिए जैसे यहाँ पते हैं तो अपने कीवोड में पेट प्लॉस और माइनस का जो बटन है उसको शिप्ट के साथ प्रेस करें प्लॉस करके प्लॉस प्रेस किया और इसमें माइनस माइनस करते जितना भी माइनस करें इसको विलती नहीं करना है फिर से प्लॉस करें फिर से माइनस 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 के लिए आपको शिप्ट प्र करना परेगा ओके तो मैनेस मैनेस प्लास मैनेस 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 प्लास इतना करके देखो अभी मैं क्या करूंगा इतना मैंने किया और इसको लास्ट करसर को लास्ट में है अब इंटेर करूंगा तो देखना एक दो तीन चार चार हमारा तयार हो जाएगा बनके देखो चा पर यहां पर प्लास जैसे प्लास करेंगे और मायनस करेंगे तो प्लस मायनस पर अक पुरा मेंदी wedi में घीन हुए यह ल थाorama की वहिस्ट एक कंपीड एक बॉक्स मना क्या में देगा पहले प्लॉस जैसे प्लॉस और प्लॉस एक कंपुट सब्सक्राइर डार नो इतना वहरा ब craz रहेगा है इतना वारा इतना वहरा इतना आभे में सको लाश्ट में करसकर इंट्र है इंडेर करूँग अब सबसे बढ़ा यह बनाना मैं इसको बहुत परा किया था तो इसको आपको concept समुझ में आ गया ना इस तरीकी के अगर table बनाना चाहते तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा कर दिखाया है अभी हम किस तरीके से करेंगे इसको अभी हम चलो हम इसको अठागते हैं कि अम हम यहां से हुआ कर सकते हैं सबसे पहले क्या करें यहां पर इंसर्ट है अपने home tab में इस टेबल काप सना जाएगा इस टेबल जैसे क्लिक करेंगे तो यहां पर जैसे वन इंटू वन यहां पर यहां पर ले लिया थी ले लिया फिर नीचे की तरब भी लेंगे तो यह कॉलम आता रहेगा एक हहां है यहां पर एक हमारा यहां पर देखो हमारा कलम अगा राहता हूँ चलो इतना तक में लिया अवह किल जाएक कर दिया तो इतना तक आ घाएके ऐसे क्लिक करेंगी तोaaपको पास यह है कि आप इसमें से कोई भी धिजाइन हुआ्या रेसा तो आपको एक्षा जिस पर क्लिक कर देंगे उससी टाइप के डिजाइन आगया तो मुझे फिलहाल डिजाइन नहीं चाहिए इसको इसमें कोई नहीं चाहिए इसे सिंपल चाहिए तो इस तरीके के मैंने बनाया अब ही जैसे कि मैं यहाँ पर कुछ लिखूंगा सुरू में ह हमारा यहाँ पर है यहाँ पर है तो सुरू से मैं यहाँ पर लिखता हूं ओके यहाँ पर मैं लिखता हूं जैसे कि डमी के लिए नेम फिर आगे बरना है तो आपको माउस के साथ यह से क्लिक नहीं करना है आगे परने के लिए टैप प्रेस करना है अपने की बोर्ड में ट आगे जाएगा एट यह नश्य कर तो माश कर सब्सक्राइस कर अआगे के तरफ ह Wars रहे तो सब्सक्राइब क्यार्ची है पेंस कैसे थे मिस्टेक तरफ किर्फ कर दिया इसको पीछे सब्सक्राइस नहीं DAN कर तो और डाउन arrow की प्रेस करोगे तो भी आगे की तरफ जाएगा और alt press करके up वाले arrow की press करोगे तो ये पीछे की तरफ आएगा है ना तो इसमें से कोई भी आप की इस्तमाल कर सकते हो है ना तो अभी जैसे कि मैं इतना किया है ना मेरे को चाहिए कि भाई यहाँ पे चाहता हूं इसके नीचे हमैं एक और यह यह को जाना चाहि distributed सभसेशन यहां पर सबसे लास्ट में करशर को लेके जाना है यहां पर क्लिक करके इंटर कर दो और कोंग हो गया मैं अब जैसे कि इसको में कॉपी करके भी ऐसे कंट्रोल सी करके और यहां पर आके कंट्रोल भी कर दूंगा तो भी आ जाएगा लेकिन हम इतना कंट्रोल सी भी मलब कंट्रोल पेस्ट करके अच्छा है यहां पर लास्ट में जाओ इंटर कर दो यहां पर आ जाएगा फिर लास्ट में जाओ यहां प करते हैं हुमारे हेडिंग ही रह तो in क favori है यहां पर सब से ऊपर यहां पर चाहां है और यहां पर डोड अपक्षन आजाएगा इस पर क्लिक करदेंगे और जहां से आपको चाहें यहां से HUK करेंगे और भी हमें चाहिए तो यहां पर किलिक करके देखो एक यह भी आ गया मैं चाहता हूं यहां से भी चाहिए तो भाई यह भी आ जाएगा सब भी आ जाएगा जितना आप डूरो करना चाहो उतना आप डूरो पर दो अगर अब भी हमें चाहिए कि अब डूरो नहीं करना इसको प् तो यह था अभी हम क्या करेंगे जैसे कि यह हमें चाहिए कि यह लिख करना है इसको हम हटाएंगे और एक ही बनाएंगे यह सब को सेलेक्ट करना है राइट क्लिक करने है और यहां पे जाके मर्ज सेल कर देना है मर्ज सेल जैसे ही करेंगे यह एक ही बन गया अब यहां पे हम heading भी देख सकते हैं कुछ भी मैं कुछ भी कर देगा यहां पे और इसको मैं Ctrl-E करके यह तो Center में कर दब सोटाओं यह तो करने के लिए आप जैसे अभी आप करो और यहाँ आप कर सकते हो लस्त यहाँ पर मैं table बता रहा हूं जैसे कि इस टरीके को यहाँ को चाहिए जैसे कि मेरे को यहां से चाहिए ब्रॉक मतलब इसको कुछ यहां से नीचे एक बाले को इसको हम break करना है देखो अभी break नहीं कर आए लेकिन हम जैसे ही यहां पर देखो यहां पर ओके break हो गया क्या क्यों break हो या यह break कैसे हुआ क्योंकि मैंने alt देखो यहां पर प्रेस किया और shift प्रेस करके तो देखो यह break हो जाएगा और इसी में आके मिल जाएगा अगर इसको हम पकरके पर alt और shift के साथ आप arrow प्रेस कर देंगे तो यह break नहीं होगा यह पिर आतीज में मिल जाएगा कि उसमझ में आया ना में देख़ए जैसे कि यहाँ पर Alt और Shift करके Down-A Englis करदूँगा, तो यह किया होगा बीच में Break हो जाएगा यह अलग हो जाएगा अगर हम Alt lek और Shift और Shift करके जैसे कि इसको सेलेक्ट किया Alt और Shift운데ट करके उपर करदऊंगे Down-A Englis के तो यह फिर से वो सी तरफ से मिल जाएगा तो इस दो इस तरीके के लिगता है लेकिन यार थोड़ा अगर हमारे पास इस तरीकसेis के टाटा इस तरीके के होता है ना थोड़ा से बारा कर देता हूं चलो इसको बारा कर देता हूं और मैं इस तरीके के टेबल है लगभग आपको इस तरीके के और इसमें जो लिखते हैं देखो दीपकुमार देखो इस तरीके के लिखके आता है तो यह अच्छा नहीं लगता है है ना आपने देखा होगा table school office में कहीं भी देखा होगा तो उस तरीक के नहीं बताता हूं जैसे कि मैं यहां पर right click करता हूं और यहां पर right click करने के बाद है ना यहां पर देखो आपको मिल जाएगा text direction ओके यहां पर text direction इस पर click कर देना अब इस पर जो भी यह तिनों में से कोई भी ले सकते हो नहीं ले लिया करा अब दोणगा आब चितना ही लेखुंगा अब इसी तरीके तरीके आएगा अब इसी थरीके के आएगा इसे ही इनके आीज लिखने की वी जरूरत पर जाता है कभी-कभी ओके तो इसलिए मैंने यह आपको बताया अब जैसे कि हमको इसमें फॉर्मेटिंग करना है या कुछ करना है उसके लिए हम क्या करेंगे जैसे कि यह सभी को मैं सेलेक्ट करूगा फेले अगर इसको कलर चिंद करना है तो यहां यहां पर जाओंगा देखो यह कलर हो यह कलर हो यह कलर हो यह कलर दे दिया ओके सभी कोई बोल्ड कर दे यहां से आप कर सकते हो सेंटर में रखना है तो सेंटर में आ जाएगा देखो यह सभी इसका बैगरांड भी चेंज हो गया मतलब इस तरीक के आप यहां पर कर सकते हो तो इसे आप, बहुत साबये, और कर सकते हो, जैसे कि यहां पे यह करसर है, इसससे राइट क्लिक करके हैं,olly on the तो क्या हुआ जितना हमारा वह था हट गया मंदब टेबल था हट गया लेकिन हमारा टेक्स्ट रही गया हमको टेक्स्ट चाहिए लेकिन टेबल नहीं चाहिए तो उस केस में आप यह कर सकते हो है नहीं यहां पर फिर से लाना है तो राइट क्लिक करना है और फिर से जाना है हमने कहां पर थे बोर्डर एंड शेरिंग पर या तो कंट्रोल जेट के साथ प्रेस करेंगे तो अंडो होके वह उसी फॉर्म में आ जाएगा निके हम इस तरीके सिखाते हैं यह बोर्डर पर हैं अभी बॉक्स पर दिया मैं फिर से बॉक्स पर दिया और इसमें हमोगे कर दि तो यह ओल पर आ गया अब देखो यहां पर मैं बता रहा हम नहीं यहां पर फिर बॉक्स पर करके देखता हूं जैसे बोर्डर एंड शेरिंग पर गया और यहां पर बॉक्सी कर दूंगा देखो यह बॉक्स है न और ओके कर दूंगा तो देखो उनली चारू तरब से बॉ तो सायद वीडियो लंबा हो जाएगा तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट टूरियल में आपको इतना करना है और जैसे कि मैं यहां पे एक और चीज़ बता देता हूँ यहां पे राइट क्लिक करके यहां पी देखो राइट क्लिक जैसे बोडर एंड सेवी यहां पे आटळ फीट जो है न यह अटव फिट तो कॉंटेंट पे कर देता हूं तो हमारा जो कंटेंट है न उसी के हिसाफ से हमारा table क्या होगा हाटफ हीड आप होगा अब ही जैसे कि यह आप पे अटो कॉंटेंट नहीं कर यहां पिर राइ की लौ। पर ओंडो CSV कर दूंगा लेकिन ही जैसे ही लौ करते हैं न इसे को में पहले प्रीवीू होगा आप इसे के hsi इस तरीके के प्रिंट निकल के आएगा लेकिन इसको क्या करता हूं मैं जैसे कि इसको हमें सेंटर में करना है इसको हमें क्या करना है सभी को सेंटर में ले जाना है तो वह सेंटर में ले जाने के लिए कंट्रोल मुझलब क्या करेंगे देखो यहां पर राइट क्लिक करेंग लेट है सेंटर है राइट है तो हम सेंटर पे करके इपना तो दोस्तों यह था टेबल किस तरीके से आप कस्टमाइज करेंगे तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना मैं इसी तरीके के टुटोरियूर लेके आता रहता हूं तो मिलते हैं नेक्स टुटोरियूर में तब तक के लिए धन्यवाद